दिल्ली में नर्मदे हर के स्वर के साथ अपने उद्बोधन की शुरुआत कर हमेशा निमाड़ की बात रखने वाले राज्यसभा सांसद जुझारू युवा नेता सुमेर सिंह जी हमारे साथ मौजूद हैं। सुमेर जी, रेलवे को लेकर के क्या स्ट्रेटेजी इन दिनों तैयार हुई? निमाड़ को लेकर के आप लगातार बातचीत उठा रहे हैं, अभी इन दिनों आपकी रेल मंत्रालय में भी मंत्री से मुलाकात हुई, क्या कुछ रहा?
देखिए, मालवा और निमाड़ के अंदर, विशेषकर निमाड़ के आदिवासी जिलों में रेल की मांग बहुत बरसों से चली आ रही है। अभी हाल ही में संसद के मानसून सत्र के दौरान माननीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी से हम सब सांसदों का एक प्रतिनिधिमंडल मिला और हमने इंदौर मनमाड़ रेल लाइन की बात भी की उनके, उनको और खंडवा से जो दाहोद की रेल लाइनों की पुरानी मांग की जा रही है उस विषय में भी हमने चर्चा की है। माननीय मंत्री जी ने ये कहा कि इंदौर मनमाड़ रेल लाइन का काम हम शीघ्र प्रारंभ करेंगे और दूसरी जो नई रेल लाइन की आप लोग बात कर रहे हैं उसको भी हम दिखवाते हैं, ये आश्वासन उन्होंने दिया है। हम लोगों ने कहा कि आश्वासन तो कांग्रेस सरकार में साठ सालों से लगातार कांग्रेस ने किए थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार अब हमारी है तो निमाड़ को रेल आप ज़रूर दिलाएँ। मंत्री जी ने पूरी तरीके से आश्वस्त किया है कि निमाड़ को रेल ज़रूर मिलेगी। इंदौर से लगा के मनमाड़ का जो ट्रैक है उसका कुछ हिस्सा बन गया है, कुछ हिस्सा अभी बचा हुआ है, तो जो धूलिया नरडाना से लगा के महू तक की ट्रैक बनना है, इसको लेकर माननीय मंत्री जी ने बहुत आश्वस्त किया है कि इसका काम हम शीघ्र प्रारंभ करेंगे। अब ये जो रेल लाइन है नई बिछाने का काम वो रेल मंत्रालय खुद करेगा।
कई बुजुर्गों का सपना रहा है कि निमाड़ में रेल आएगी, आप भी कह रहे हैं रेल आएगी, परंतु कब तक?
उन्हीं बुजुर्गों का और इस क्षेत्र की निमाड़ की जनता का सपना पूरा करने के लिए हम निमाड़ के सांसद माननीय गजेंद्र पटेल जी की और मेरे मन में एक तड़प है कि ये रेल मार्ग निश्चित रूप से बनना चाहिए और ये तड़प ही जनता के मन की तड़प है। हम इसको लेकर युद्ध स्तर पर माननीय मंत्री जी से संपर्क कर रहे हैं और निरंतर ये मांग मांग भी कर रहे हैं। मेरी जब मुलाकात देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के साथ हुई, माननीय प्रधानमंत्री जी से भी मैंने इस इस पूरे मुद्दे को लेकर अवगत कराया और मैंने उनसे ये भी कहा कि 2023-24 के बजट में अब जनजाति गौरव कॉरिडोर के नाम से जो सरकार ने राशि आरक्षित की है जनजाति क्षेत्रों में और पहाड़ी क्षेत्रों में रेल लाइन बिछाने के लिए, उस राशि से भी अगर इसका काम होता है तो मुझे नहीं लगता है कि हमको अब लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा। निमाड़ को बहुत जल्द रेल की सौगात जरूर मिलेगी।
शिक्षा क्षेत्र में आपने रेलवे की शुरुआत तो करवा दी, अगला स्टेप क्या है?
बड़वानी में शिक्षा के क्षेत्र में अभूतपूर्व काम हमारी सरकार ने किया है। हमने जो मांगा वो बड़वानी ज़िले को मिला है। बड़वानी के पानसेमल में नया कॉलेज हमको मिला, निवाली में कॉलेज की बिल्डिंग मिली हमको हमको राजपुर में जो कॉलेज की बिल्डिंग है वो भी मिली। साथ में हमको बड़वानी ज़िले में एक मॉडल कॉलेज मिला, बारह करोड़ रुपए का मॉडल कॉलेज सर्व आधुनिक सुविधाओं से युक्त है। लेकिन इससे भी बड़ी खुशखबरी हमारे लिए ये बनकर आई कि बड़वानी में शासकीय विधि महाविद्यालय नए तरीके से शुरू किया गया। भारत सरकार ने इसमें सहयोग किया, मध्य प्रदेश सरकार ने भी इसमें सहयोग किया है। Bharat BCI bar council of India ने एक नए कॉलेज की शुरुआत करने के लिए मान्यता दी है। इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार ने करीब आठ करोड़ रुपए स्वीकृत किए। दस एकड़ भूमि भी बड़वानी के अंदर हमें प्राप्त हुई है और एलएलबी का द्वितीय वर्ष प्रारंभ हुआ है। आज भी इसमें सैकड़ों बच्चे प्रवेश लेने के लिए तरस रहे हैं। इसमें अभी साठ सीटों की स्वीकृति प्राप्त हुई है, उसके साथ ये कॉलेज प्रारंभ हुआ है। लेकिन साठ सीटों के लिए मैंने फिर से बीसीआई से मांग करी है। भवन भी जल्द बनेंगे और कॉलेज भी प्रारंभ हो गया है। दो, दो, दूसरा दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि हमने मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा का केंद्र भी बड़वानी में बनाया।
एक छोटा सा आप
हमने नीट की परीक्षा के लिए मेडिकल में जो बच्चे जाना चाहते हैं उनका परीक्षा केंद्र भी बड़वानी में बनाया। हमने ऑनलाइन परीक्षा केंद्र भी बड़वानी में स्थापित करने की दिशा में काम किया है और साथ में मध्य प्रदेश भोज मुक्त विश्वविद्यालय के रीजनल सेंटर के लिए भी दो एकड़ ज़मीन आरक्षित की है और उसके भवन के लिए भी चार करोड़ रुपए हमने स्वीकृत कराए हैं। और साथ में माननीय पशुपालन मंत्री जी के सहयोग से डेयरी डिप्लोमा कॉलेज और डेयरी टेक्नोलॉजी कॉलेज जैसा भी कॉलेज स्थापित करने की दिशा में हम लोग प्रयास कर रहे हैं। शिक्षा के क्षेत्र में कोई कमी नहीं रहने देंगे, ये हमारा संकल्प है, क्योंकि मैं भी एक शिक्षक रहा हूँ।
दो यहाँ पर सांसद हैं और एक मंत्री है। जो ग्रामीण क्षेत्र के अंचल के हॉस्टल्स हैं उनकी कई जगह दुर्दशा है, बच्चों को मौलिक सुविधाएँ नहीं मिल पाती। आप शिक्षा विभाग से भी रहे हैं, क्या दर्द क्या पीड़ा रहती है इसको लेकर?
देखिए, <clears throat> विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया के तहत बड़वानी ज़िले के अंदर आपने निवाली में देखा होगा, पुरुषखेड़ा में कन्या शिक्षा परिसर जो बहुत सुसज्जित तरीके से बना है। बड़वानी के पास में बड़गांव में भी हमने 28 करोड़ रुपए का एक सुसज्जित कन्या शिक्षा परिसर का निर्माण किया है। ऐसे ही पूरे ज़िले के अंदर अलग अलग स्थानों पर छात्रावासों का निर्माण बड़ी संख्या में किया गया है और यह निरंतर काम किया गया है। आपने मुझे जानकारी दी कि छात्रावासों की दुर्गति, तो मैं जहाँ तक मानता हूँ कि हमारी सरकार ने छात्रावासों की इस पुरानी व्यवस्था को ठीक करके हमारे आदिवासी बच्चों को पूरे तरीके से सुबह से शाम तक और रात तक अत्याधुनिक सुविधाएँ घर से भी अच्छी प्राप्त हो, ऐसा प्रयास हमारी सरकार निरंतर कर रही है।
बिल्कुल इनके प्रयासों से सार्थक परिणाम तो साबित होंगे ही होंगे। शिक्षा की जगत में भी कहीं ना कहीं जनजातीय क्षेत्र के बच्चों को खासा लाभ मिलेगा। ये थे Sumer Solanki ji, EXPRESS SANDESH NEWS team, Barwani Hemantgarh.
Audio Jungle.